देखिए, आज का टॉपिक है मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड्स या general properties of matter. Matter के बारे में बात करने जा रहे हैं। मैटर का मतलब होता है उसमें हम सॉलिड, लिक्विड, गैस सबके बारे में बात करेंगे। जैसे सॉलिड में आप जानते हैं कि कोई भी किसी वायर को आप खींचिए, कुछ ऐसे वायर्स होते हैं जिनको खींचने पर जैसे छोड़ देंगे अपनी पोजीशन में लौट के आ जाएंगे, वो प्रॉपर्टी उसकी elasticity कहलाती है। या अगर हम कभी आप ध्यान से देखें, जब दूध आप गर्म करिए और गर्म करके रखिए, अगर अच्छा है तो, और ख़राब है तब भी चलता है, हल्की सी मलाई उसके ऊपर पड़ जाती है, एक लेयर पड़ जाती है। इसी प्रकार से पानी अगर बहुत दिन तक रखा रहे तो आप देखिए नाली वगैरह में पानी जो बहता है उसके ऊपर मच्छर बैठे रहते हैं आराम से, यानी उसमें हल्की सी मेम्ब्रेन रहती है <clears throat> जिसको कि कहते हैं सरफेस टेंशन। इस प्रॉपर्टी के बारे में हम बात करेंगे। उसी प्रकार से जैसे बाल्टी में पानी भरा हो और उसको ऐसे ऐसे घुमाइए खूब कस के, वो ऐसे ऐसे घूमने लगेगा और उसको छोड़ दीजिए तो थोड़ी देर बाद वो रुक जाएगा। मतलब कोई ना कोई है उस वाटर के लेयर के बीच में ऐसे जो उसको दोबारा अपनी पोजीशन में लाने का प्रयास कर रहा है, तो ये प्रॉपर्टी विस्कोसिटी कहलाती है। उसी प्रकार से अब हम फिर हम बात करेंगे, जैसे आप किसी बैलून में हवा भरते हैं तो आप करते क्या है कि हवा के जो मॉलिक्यूल है उनको आप फुलाते हैं, बैलून फूलता है, बैलून पे प्रेशर लगता है, तो प्रेशर के बारे में बात करेंगे। तो इन्हीं सब के बारे में हमें बात करनी है, ठीक है। जिसमें पहला टॉपिक हम बात करने जा रहे हैं मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड्स के बारे में बात करने जा रहे हैं। <clears throat> यानी अब सब मैटर वेटर सब हट गया, अब आपका बचेगा सॉलिड्स। तो सॉलिड के बारे में हम बात करने जा रहे हैं। मैकेनिकल का नाम से लग रहा है कि आप उसके मॉलिक्यूल्स के अरेंजमेंट के बारे में बात करने जा रहे हैं, ठीक है। देखिए, जितने भी ये प्रॉपर्टीज हैं, चाहे वो लिक्विड हो, चाहे वो गैसेस हो, चाहे वो सॉलिड्स हो, इनमें सब में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स मॉलिक्यूल्स के बीच में लगता है, या एटम्स के बीच में जो फोर्स लगता है उसको हम कहते हैं इंटर एटॉमिक फोर्स। तो ये फोर्स लगता कैसे है? देखिए, एक्चुअली जैसे हम जानते हैं कि भाई हर एटम्स के में, एटम या मॉलिक्यूल जो भी आप कहें, एटम्स के बीच में कुछ स्पेस होता है जिसको कहते हैं इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस। डिस्टेंस कह सकते हैं, स्पेस कह सकते हैं। और ये मॉल ये मॉलिक्यूल्स हैं नहीं, वो आपका जो नेट है वो धीमा तेज हो रहा है, मेरा तो भाई वाईफाई लगा हुआ है, नहीं वो भी गड़बड़ कर देता है। ये तो भाई अब हम लोग तो हवा में अटके हैं ना भाई, हम लोग तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के जरिए हवा में तैर तैर के ऐसे चलते हैं। अब रास्ते में तो बहुत सारे पक्षी, बहुत सारी वेव्स टकराती रहती हैं। अब कोई हमको भी रोक सकता है, कोई आपको भी रोक सकता है, लेकिन हम लोग उड़ते रहेंगे। खैर अभी आ रहा है ना, तो ये इंटर एटॉमिक डिस्टेंस को कह सकते हैं, इंटर एटॉमिक स्पेसिंग भी कह सकते हैं। अब अगर इन इस मैं इस बीच वाले एटम्स को देखता हूं, अगर इसको आप नजदीक लाते हो तो कहीं ना कहीं से आप खींचोगे इसको। भाई अगर इनके बीच में हम मान लें ये स्प्रिंग लगी हुई है, ऐसे ऐसे स्प्रिंग लगी हुई है, ऐसे ये स्प्रिंग की तरीके से हम बिहेव करना इसको बता रहे हैं ऐसे। तो अगर ये वाला जो मॉलिक्यूल आप लीजिए, ये जो बीच में मॉलिक्यूल है, अगर इसको किसी भी तरफ डिस्प्लेस करते हो तो एक तरफ की स्प्रिंग सिकुड़ेगी तो एक तरफ की एक्सपेंड होगी, और स्प्रिंग क्या करती है, इसको अपोज करती है, अपोज करके फिर अपनी पोजीशन में लाने का प्रयास करती है। तो जो जैसा कि स्प्रिंग में एक्शन होता है वैसे मॉलिक्यूल के बीच में एक्शन होता है, ठीक है। तो इसी एक्शन के बारे में हम बात करने जा रहे हैं, ठीक है। इस प्रॉपर्टी को कहा जाता है elasticity. इसको क्या कहते हैं, elasticity. आप जानते हैं इलास्टिक बॉडीज आप लेते हैं, ठीक है, कहीं कोई चीज़ खरीदने जाते हैं, मोजे खरीदने जाते हैं तो कहेंगे देखो इलास्टिक सही है इसकी। तो elasticity के बारे में बात करने जा रहे हैं। अब इसमें बहुत सारे नए नए नाम आएंगे, ठीक है, उन नाम के बारे में जानकारी होनी चाहिए, उन, वो याद होनी चाहिए। सबसे पहला आप लिखिए डिफॉर्मिंग फोर्स। <clears throat> बहुत, बहुत सारे इसमें नेम आने वाले हैं। तो सबसे पहला जो है वो है डिफॉर्मिंग फोर्स। नाम से लग रहा है कि जो किसी बॉडी के फॉर्म को चेंज कर दे, डिफॉर्मिंग फोर्स। यानी अगर किसी बॉडी पे हम फोर्स लगा दें और उस फोर्स को लगा करके हम बॉडी की शेप को या साइज को चेंज कर दें तो that force is known as deforming force. हम कह सकते हैं, लिखिएगा, a force which changes the size और shape, the force which changes the size और shape of a body is called deforming force. उसको हम डिफॉर्मिंग फोर्स कहते हैं। <clears throat> अब जब आप डिफॉर्मिंग फोर्स लगाते हैं तो कुछ बॉडी तो परमानेंटली डिफॉर्म हो जाती हैं। मम्मी ने रोटी बनाई और थोड़ा आटा लिया और आटे की गोल गोल बनाया, उसमें एक फोर लगाया डिफॉर्मिंग, वो डिफॉर्म हो गई और डिफॉर्मिंग और डिफॉर्मिंग, तो वो बन गई रोटी। तो उसने विरोध नहीं किया, ठीक है। तो ये तो हो गई प्लास्टिक बॉडीज जो विरोध ना करे। और कुछ ऐसी बॉडीज होती जैसे हमने फोर्स को हटाया वैसे वो बॉडी अपनी ओरिजिनल शेप को गेन कर लेती है। तो इन बॉडीज को हम कहते हैं इलास्टिक बॉडीज। तो ये जो इसकी प्रॉपर्टी है कि डिफॉर्मिंग फोर्स के हटा लेने पर बॉडी का फिर अपनी स्टेट में लौट आना परफेक्टली, उसको कहेंगे हम elasticity. तो अगला है elasticity.
Elasticity. <clears throat> यानी elasticity एक्चुअली में उस बॉडी के मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है, मटेरियल पे जो लगाइएगा, बॉडी के मटेरियल पे होती है। तो लिखिएगा elasticity is the property of the material, elasticity is the property of the material due to which, due to which when it is, when it is D-shaped, language अपनी आप लिख सकते हैं, when it is D-shaped it applies a force, it मतलब body, it applies a force, it applies force and it opposes, and it opposes, and it opposes the deforming force, and it opposes the deforming force. <clears throat> लिखा, and as deforming force is removed, body again regain its original shape and size. And when deforming force is removed, it again regain its original shape and size. ये अपनी लैंग्वेज में आप लिख सकते हैं, <clears throat> अपनी भाषा में लिख दिए, when, when we apply any deforming force on the body, then the shape and size of the body changes. As we remove the deforming force, body again regain its original shape and size. So this property of regaining its original shape and size is called elasticity. ये उसकी जो प्रॉपर्टी होती है, और ये प्रॉपर्टी ऑफ द मटेरियल है, मतलब लोहे की एक प्रॉपर्टी है, वो चाहे लोहे का तार हो, चाहे बक्सा हो, चाहे जो हो, वो उसकी प्रॉपर्टी है। अब दो प्रकार की बॉडी होती हैं, जो बॉडी ओरिजिनली जो है अपनी शेप में आ जाए वो कहलाएगी परफेक्टली इलास्टिक, परफेक्टली इलास्टिक, और जो ना आए वो परफेक्टली प्लास्टिक। तो लिखिएगा perfectly elastic bodies, perfectly elastic bodies. इसके बारे में लिखवा नहीं रहा हूं, मालूम है कि if you apply the force on a body and as we remove that deforming force, if the body regain its original shape and size again, then they are perfectly elastic bodies, otherwise they are perfectly plastic bodies.
वरना उनको हम क्या कहेंगे, परफेक्टली प्लास्टिक बॉडीज कहेंगे। और रिगेन करने की जो प्रॉपर्टी होती है वो आपकी elasticity होती है, तो ना रिगेन करने की प्रॉपर्टी क्या होगी, प्लास्टिसिटी हो जाएगी। तो अगर आपसे कहें प्लास्टिसिटी का मतलब होता है कि इसका मतलब ये उसकी प्रॉपर्टी होती है कि बॉडी दोबारा अपनी जो है शेप को रिगेन नहीं करती। जैसे गीली मिट्टी है, उसमें अगर आप पान ऐसे उंगली कर दें तो वो गड्ढा बन जाएगा वहां पर, तो क्योंकि वो, वो प्लास्टिक बॉडी है। अब आप कहेंगे वो तो प्लास्टिक नहीं तो मिट्टी की है। देखिए प्लास्टिक का मतलब वो प्लास्टिक नहीं, प्लास्टिसिटी उसकी प्रॉपर्टी का नाम है, इसीलिए वहां नाम प्लास्टिक से प्लास्टिक बनाया गया उसी प्रॉपर्टी को लेकर के वो पुनः अपनी स्टेट को रिगेन नहीं करती। <clears throat> ठीक है, अब इसको इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स के अकॉर्डिंग इसको एक्सप्लेन किया गया। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स के अगेंस्ट बुक में अपने आप पढ़ लीजिएगा, हल्का सा मैं बता देता हूं कि इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स होते हैं ऐसे, हर मॉलिक्यूल के बीच में फोर्स लगते हैं, और जब ये मॉलिक्यूल अपनी जगह से, मान लिया ये एक स्पेसिंग है इसके बीच की are not, ये दो मॉलिक्यूल के बीच की दूरी है are not, अगर आप इनको अपनी जगह से डिफॉर्म कर दें, are not को बढ़ा दें, <clears throat> तो सिंपल सी बात है, अगर एक तरफ से बढ़ा दोगे तो एक तरफ से घट जाएगी। ये दोनों ही केस में क्या करेंगे, अपोज करेंगे। ये जो मॉलिक्यूल है ये इसके बढ़ने को अपोज करेगा और इसको अपनी स्टेट में लाने का प्रयास करेगा, अपनी स्टेट में आइए। और ये चूंकि मॉलिक्यूल इसके नजदीक आ रहा है तो ये इसके नजदीक आने को अपोज करेगा और ये अपने स्टेट में लाने का प्रयास करेगा। ठीक है, तो अल्टीमेटली उसको अपनी ओरिजिनल पोजीशन में रहना पड़ेगा। तो अगर वो ओरिजिनल पोजीशन में रह जाता है तो कहेंगे वो इलास्टिक बॉडीज है, और अगर डिशेप हो जाता है तो वो प्लास्टिक बॉडीज है। तो इसको अपने आप एक्सप्लेन कर लेंगे। अब यहां पर एक वर्ड आया है stress, नए नए वर्ड है, ध्यान रखिएगा। Stress, देखिए stress क्या होता है, कहते हैं ना ज्यादा stress मत लिया करिए। तो stress क्या होता है, देखिए जब हमने बॉडी पे फोर्स लगाया, फोर्स ऐसे लगाया और बॉडी को हमने अपनी जगह से डिस्प्लेस किया, हाँ उसको चाहे कम किया या ज्यादा किया, अगर तार को बढ़ा दिया या ऐसे स्प्रिंग को दबा दिया, तो जो हम फोर्स अप्लाई करते हैं that is applied force, यानी डिफॉर्मिंग फोर्स। तो बॉडी अंदर से एक रीस्टोरिंग फोर्स लगाती है। रीस्टोर मतलब अपनी पुरानी स्टेट में आने के लिए। तो जो restoring force per unit area लगता है उसी को कहते हैं stress. तो लिखिएगा, हाँ, the internal restoring force per unit area, the internal restoring force per unit area The internal restoring force per unit area of cross section of a deformed body, per unit area of cross section of a deformed body is called stress, <clears throat> is called stress. यानी stress इज इक्वल टू कौन सा फोर्स, फोर्स अपॉन एरिया नहीं लिख रहा हूं मैं, restoring force, restoring force upon area, यानी एफ अपान ए। अगर मैं कहूं इसका यूनिट क्या है तो आप कहेंगे न्यूटन पर मीटर स्क्वायर है। हो जाने दीजिए, कोई बात नहीं। फोर्स अपॉन एरिया प्रेशर ही होता है, एक तरीके से प्रेशर ही होता है। एक हम प्रेशर आपके ऊपर लगाते हैं, पढ़ो पढ़ो पढ़ो, ये डिफॉर्मिंग फोर्स लगाते हैं, और अंदर से जो प्रेशर आपके क्रिएट होता है ये इंटरनल प्रेशर क्रिएट होता है, ठीक है। अब कहेंगे भाई ये जो आपका रिस्टोरिंग फोर्स इसको नापे कैसे? भाई उस एटम के अंदर, उस मॉलिक्यूल के अंदर या उस बॉडी के अंदर तो घुस नहीं सकते हम। तो हम क्या करते हैं, अगर मैंने 10 न्यूटन से उसको खींचा है तो बॉडी अल्टीमेटली 10 न्यूटन का रिस्टोरिंग फोर्स लगाएगी इक्विलिब्रियम में। जरा समझिएगा, आपको मैंने एक मोटा सा प्लास्टिक का एक प्लास्टिक या रबड़ का एक हमने एक रॉड दे दिया, एक टुकड़ा दे दिया, ठीक है। हमने कहा इसको खींचिए, आप अब रबड़ के टुकड़े को नहीं मालूम कि आप क्या करने जा रहे हो, तो उसके अंदर से कोई रिस्टोरिंग फोर्स अप्लाई नहीं होगा। आपने एकदम से उसको खींचा, 10 न्यूटन लगा दिया, लग जाएगा आराम से, खिंच जाएगा, और लगा करके रोक दीजिए वहीं पर, और हमने कहा यहीं रोके रहिए आप, तो आप रोक नहीं पाएंगे। क्यों? क्योंकि जब हम एकदम से 10 न्यूटन लगाएंगे, ये कौन सा फोर्स है? <clears throat> ये है डिफॉर्मिंग फोर्स। लेकिन जो रिस्टोरिंग फोर्स लगेगा वो धीरे धीरे लगेगा, 1 न्यूटन, 2 न्यूटन, 3 न्यूटन, 4 न्यूटन होते होते कहां तक पहुंचेगा? 10 न्यूटन तक। अब वो आपके 10 न्यूटन को अपोज करेगा, तो आपको लगातार 10 न्यूटन का फोर्स लगाए रहना पड़ेगा, जो कि दिक्कत है। आपने देखा होगा कभी कभी मेलों, मेले में एक रोबोट लेके आते हैं, ताकत उससे नापी जाती है, ऐसे पकड़िए खूब से खींचे, एकदम से खींचते हैं और खींच के उसमें एक इंडिकेटर आता है इतने न्यूटन का, और कहते हैं खींच के, के खड़े रहिए आप। तो आप अगर खड़े रह गए तो बड़ी मुश्किल से खड़े रहते हैं। क्यों? क्योंकि आपने खींचा वाले आप 50 न्यूटन का फोर्स आप लगा सकते हैं। तो जैसे 50 न्यूटन का फोर्स लगाओगे, उसकी जो अंदर की स्प्रिंग होती है <clears throat> वो उसको अपोज करती है और आपके अपोजिशन में 50 न्यूटन तक फोर्स लगाएगी वो। तो आपको लगातार उस 50 को बैलेंस करने के लिए लगातार फोर्स लगाए रहना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपकी इक्विलिब्रियम की कंडीशन में जो रिस्टोरिंग फोर्स होता है वह अप्लाइड फोर्स के बराबर होता है। तो एक नोटिंग करके लिख लीजिएगा, in equilibrium, in equilibrium, in equilibrium applied deforming force, is equal to applied force is equal to restoring force. यानी इक्विलिब्रियम की कंडीशन में जो आप फोर्स अप्लाई करते हैं एक्चुअली में बॉडी के अंदर उतना ही फोर्स रीस्टोरिंग लगता है, तो अप्लाइड फोर्स दिया हुआ है उसी को रीस्टोरिंग के बराबर हम लिख सकते हैं। ठीक है, अब stress कितनी तरीके की होती है, तो लिखिए types of stress, types of stress. अगला है टाइप्स ऑफ stress. देखो सिंपल लैंग्वेज में समझिएगा, अगर आपने फोर्स लगा करके बॉडी की लेंथ चेंज की है ऐसे, तो जैसे फोर्स आप लगाएँगे बॉडी अपनी ओरिजिनल स्टेट में आएगी। तो लेंथ में अगर आप चेंज कर रहे हो उस समय जो डिफॉर्मिंग फोर्स जो लगा रहे हो उस समय जो stress है उसको कहते हैं लॉन्गिट्यूडनल stress. पहला लिखिए लॉन्गिट्यूडनल, लॉन्गिट्यूडनल और टेंसाइल stress, टेंसाइल stress. यानी कि जिसमें बॉडी पे फोर्स लगा करके उसकी लेंथ आप चेंज कर रहे हो उस कंडीशन में जो रिस्टोरिंग फोर्स लग रहा है उसकी लेंथ को अपनी ओरिजिनल लेंथ में लाने के लिए, तो उस stress का नाम क्या होगा, लॉन्गिट्यूडनल stress. तो लिखिएगा when we apply deforming force, when we apply deforming force the length of the body increases, the length of the body increases in the direction of deforming force, in the direction of deforming force, in the direction of deforming force, then restoring force per unit area is called longitudinal, then the restoring force per unit area is called longitudinal or tensile stress. ठीक है, अब अगर हमने क्या किया, वायर को ऐसे स्प्रिंग समझ लीजिएगा, हमने उसको दबाया, क्या कर रहा हूं अब मैं, लेंथ को डिक्रीज कर रहा हूं, और अगर जैसे छोड़ेंगे तब तो ये भी तो वही stress है, लेकिन लेंथ डिक्रीज हो रही है तो ये भी लॉन्गिट्यूडनल है, लेकिन थोड़ा सा नाम चेंज किया, इसको कहा गया कंप्रेसिव stress. तो अगला लिखिए कंप्रेसिव stress, कंप्रेसिव या कंप्रेशनल stress. दूसरा है कंप्रेसिव stress, कंप्रेसिव stress या कंप्रेशनल stress कह सकते हैं। आप जो पहली वाली डेफिनेशन है उसी में आप लिख दीजिएगा, जहां लेंथ इंक्रीजेज लिखा हुआ है वहां लेंथ डिक्रीजेज लिख दीजिएगा, बस काम खत्म। कि when we apply the deforming force the length of body decreases in the direction of deforming force, then restoring force per unit area is called that, uh, compressive stress. तो दोनों ही केसेस में ये रहेगी लॉन्गिट्यूडनली, ठीक है। अब जैसे आपने कहीं नॉर्मली किसी बॉडी को फोर्स लगाया ऐसे, तो बॉडी का वॉल्यूम चेंज होता है ऐसे, तो इसको कहते हैं वॉल्यूम चेंज होगा तो उसको कहते हैं वॉल्यूम stress. अगला है वॉल्यूम stress. नेक्स्ट है, ये वायर में मैं लगा रहा हूं, इसमें एक शेर बात वही है, मैं यहां पर वायर में लगा रहा हूं, एक तार को ऐसे कर रहा हूं, तो तार की लेंथ हो रही है। अब आप कहेंगे उसी वॉल्यूम में तो चेंज होगी, लेकिन तार की लंबाई ज्यादा होगी, तो इन कंपेरिजन टू लेंथ उसकी मोटाई कम चेंज हुई। भाई जैसे आपने कहा कंप्रेशनल में भी आप नॉर्मली बता रहे हो, ऐसे लगा रहे हो, तो फोर्स तो नॉर्मली ही सब जगह लग रहा है, लेकिन भाई हम इस वायर को जब खी-, देखिए ये जो पहला वाला वायर है, ये वाला वायर है, जब हम इसको खींच रहे थे ऐसे तब भी तो नॉर्मली फोर्स लगा रहे थे, तो फोर्स हर जगह नॉर्मल ही लगेगा। लेकिन अब चूंकि वायर की लेंथ की कंपैरिजन में उसकी मोटाई बहुत कम होती है, तो हमें मान लेते हैं लेंथ बढ़ी, हम वॉल्यूम को उसकी मोटाई को कंसीडर कर नहीं रहे हैं। ऐसा नहीं मोटाई कम नहीं होती है, अगर आप वायर को खींचते हो तो उसकी लेंथ बढ़ती है तो मोटाई पे क्या फर्क पड़ता है, कम हो जाती है, तो वो भी stress होती है, उसके बारे में बात की जाएगी अभी। तो लिखिएगा वॉल्यूम stress. अगला है वॉल्यूम stress, वॉल्यूम stress या दूसरा इसका नाम है बल्क stress, stress या अगला है हाइड्रोस्टेटिक stress, हाइड्रोस्टेटिक stress. ये नाम ज्यादातर आता है वॉल्यूम या बल्क, हाइड्रोस्टेटिक वर्ड नहीं आता है। तो अब अगर मैं restoring force per unit area लगाऊं और बॉडी का वॉल्यूम चेंज हो, तो इस कंडीशन में जो डिफर, जो आपका रिस्टोरिंग फोर्स लगता है वो कौन सा होता है, तो लिखिएगा it is restoring force per unit area of the body, it is restoring force per unit area of the body when its volume changes under deforming force, when its volume changes under deforming force.
अब देखो ये डेफिनेशन पहले वाले फिट कर दो, the restoring force per unit area when the length changes, मतलब हर समय चेंज कर दो, लेंथ चेंज होगी तो longitudinal, length decrease, length decrease लिख दो, when a deforming force length को डिक्रीज, चेंजेस का मतलब बढ़ रही है और डिक्रीज मतलब ये कंप्रेसिव हो जाएगा, तो इस डेफिनेशन को फिट कर सकते हैं। नेक्स्ट है टेंजेंशियल और शेयरिंग stress. अगला है टेंजेंशियल और शेयरिंग, शेयरिंग stress. अब देखिए हमने एक, एक बॉडी ली ऐसे, इस प्रकार से एक बॉडी ली और इसको फिक्स, नीचे फिक्स कर दिया और हमने ऊपर से ऐसे टेंजेंशियली धक्का मारा, अभी थोड़ा सा ऐसे चेंज हुई, हमने छोड़ दिया, ये फिर अपनी स्टेट में आ गई। तो ना तो इसकी लेंथ चेंज हुई, ना तो इसकी शेप चेंज हुई, ना तो इसको वॉल्यूम चेंज हुआ, केवल ये थोड़ा सा अपनी पोजीशन से चेंज हो गई, हटा दिया फोर्स, बॉडी अपनी पोजीशन पे आ गई। ये तब होगा ना अगर आप नॉर्मली ऐसे खोपड़ी में दबाओगे तब तो बॉडी का कुछ ना कुछ चेंज हो जाएगा ना, अगर ऐसे धक्का मारोगे तब वो पोजीशन चेंज होगी। तो ये फोर्स है, हाँ टॉर्क ही मान लीजिए, उस बॉडी को हमने हल्का सा टेंजेंशियली फोर्स लगाया, बॉडी की पोजीशन चेंज की और छोड़ दिया, बॉडी अपनी पोजीशन पे आ गई। तो इसको कहते हैं टेंजेंशियल stress. आ गई वाला जो फोर्स लगा है, देखिए यहां पर दो चीजें हैं, हमने फोर्स लगाया, बॉडी गई, एक फोर्स अंदर से लगा और ये आ गई, तो आ गई के लिए जो फोर्स लगा है जिसका के नाम रिस्टोरिंग फोर्स लग-, कह रहे हैं, वो रिस्टोरिंग फोर्स अपान एरिया, ये stress है। तो लिखिएगा when a deforming bo-, force, when a deforming force acts tangentially to a surface, when a deforming force acts tangentially to a surface of a body, its position changes, its position changes, but its internal configuration, बस एक, एक बढ़िया सा वर्ड ले लो, कॉन्फ़िगरेशन, कॉन्फ़िगरेशन सब कुछ आ गया, लेंथ भी आ गया, वॉल्यूम भी आ गया, सब आ गया। Its internal configuration remains unchanged, internal configuration remains unchanged. अगर ऐसा फोर्स आपने लगाया तो then the tangential force per unit area is called tangential और shearing stress. Tangential force per unit area is called tangential और shearing stress. <clears throat> एक्चुअली हुआ क्या, हमने एक, एक क्यूबाइड लिया है, क्यूबाइड को हमने ऊपर का सरफेस दिखाया आपको, टॉप बिल्कुल सामने से आप देख रहे हैं, जैसे चाक का डिब्बा होता है ना, उसके सामने से आप देख रहे हैं ये, और ये नीचे का पोर्शन चाक के डिब्बे का मैंने फिक्स कर दिया। ये चाक का डिब्बा था, मान लिया पी क्यू आर एस। अब हमने ऊपर से टेंजेंशियल फोर्स लगाया, एफ, ऐसे टेंजेंशियली फोर्स लगाया, तो क्या होगा कि मेरे पैर फिक्स हैं लेकिन हमारी बॉडी थोड़ा ऐसे डिस्प्लेस होगी, ना तो लंबाई बढ़ी ना कुछ नहीं बढ़ा। तो ये वाला जो पी, पी एस है वो यहां पर आ गया और ये वाला यहां पर आ गया, मतलब ये थीटा एंगल से घूम गया, ये पी पी डैश पे आ गया, आ, क्यू क्यू डैश पे आ गया, तो थोड़ा सा डिस्प्लेस हुआ, पोजीशन तो चेंज हुई। अब जैसे ही छोड़ेंगे तो एक फोर्स इसके अंदर लग रहा होगा जिसकी वैल्यू हमारे अप्लाइड फोर्स के इक्वल है, तो वो जो फोर्स पर यूनिट एरिया है उसी को हम शेयरिंग stress कहते हैं। ठीक है, ये डायग्राम हल्का सा अपनी जानकारी के लिए बना लो। देखता हूं, पहले सुनिएगा। अब मैं इस stress को कौन सी क्वांटिटी मानूं, एक नोट लिखिएगा, ये stress कौन सी क्वांटिटी है। आपको याद होगा हमने दो प्रकार की मेन क्वांटिटी बताई थी, एक होती है वेक्टर, एक होती है स्केलर, एक और हमने बताई थी, हाँ वो याद नहीं रहा। देखो याद रखना पड़ता है ना, वैसे यहां को जरूरत नहीं है। देखिए जब मैंने ये प्लास्टिक, ये आपका रबड़ का पेन था, था मतलब है नहीं, मान लेते हैं, जब मैंने इसको घसीटा तो इसकी क्या केवल लेंथ बढ़ेगी, लेंथ बढ़ेगी और इसकी मोटाई कम होगी। तो लेंथ को, अच्छा ये इलास्टिक बॉडी है, तो लेंथ को अपनी पोजीशन में लाने के लिए क्या होगा, एक अंदर से फोर्स लगेगा और रेडियस को अपनी लाने के लिए एक और फोर्स लगेगा, उसकी मोटाई की डायरेक्शन में हर तरफ लगेगा ऐसे। यानी यहां पर stress का एक डायरेक्शन तो नहीं है, so many directions are there. तो stress एक टेंसर क्वांटिटी कहलाती है, एक नो-, वे-, वेक्टर में लिखी होगी, अगर वेक्टर क्वांटिटी कहोगे तो वेक्टर क्वांटिटी वो है, ये वेक्टर क्वांटिटी है, लेकिन जिस वेक्टर क्वांटिटी में मैनी डायरेक्शनल प्रॉपर्टी आ जाती है, बहुत सारी डायरेक्शन होती हैं, तो उन्हें हम टेंसर क्वांटिटी कहते हैं। एक नोट लीजिएगा, टेंस, सॉरी, टेंस, सॉरी क्या लिख रहा हूं, अ, stress is a tensor quantity, stress is a tensor quantity because it has many directions, it has many directions. हम प्रेशर को भी टेंशन बोल, टेंसर बोल सकते हैं। अगर आप किसी बैलून में हवा भरते हैं तो अगर नियमता, अगर वो प्रेशर है, है तो है उसके अंदर प्रेशर, तो नियमता अगर प्रेशर की एक डायरेक्शन है तो जहां पर प्रेशर की डायरेक्शन है अगर वहां मैं होल कर देता हूं तो वहां से हवा निकलना चाहिए, लेकिन मैं उस बैलून में जहां जहां भी होल करता हूं वहां से हवा निकलना शुरू कर देती है। तो हम कह सकते हैं प्रेशर में बहुत सारी डायरेक्शन होती हैं, तो pressure is a many directional quantity, तो इसको भी टेंसर क्वांटिटी कह सकते हैं। अब लिखिए strain, ये तो stress हो गया, strain, strain, stress की बजाय अब यहां पर नाम चेंज होगा strain, S T R A I N. हम एक कॉमन वर्ड यूज कर रहे हैं कॉन्फ़िगरेशन। कॉन्फ़िगरेशन अपने केमिस्ट्री में बहुत सारा बार बार पढ़ा होगा। तो जब मैं बात कॉन्फ़िगरेशन करता हूं तो उसमें लेंथ भी आता है, वॉल्यूम भी आता है और हम सब कुछ आ जाती है। तो किसी भी बॉडी में उसके कॉन्फ़िगरेशन में जो चेंज हुआ अपान जो ओरिजिनल उसका कॉन्फ़िगरेशन था उसको हम कहते हैं strain. ठीक है, तो लिखिएगा it is the ratio of change in configuration, it is the ratio of change in configuration to the original configuration में ब्रैकेट में डायमेंशंस लिख लो, यानी strain is equal to change in configuration. आप इसको डायमेंशंस लिख दो, डायमेंशंस माने वो डायमेंशन नहीं है, ये साइड्स है, अपान ओरिजिनल कॉन्फ़िगरेशन। वॉल्यूम आ जाएगा उसमें। जब मैं लेंथ की बात करूं लेंथ का रेशियो लूंगा, वॉल्यूम की बात करूं वॉल्यूम का रेशियो लूंगा। ठीक है, तो आप लिखिए टाइप्स ऑफ strain. इसकी यूनिट क्या होगी? नो यूनिट, इसकी कोई यूनिट नहीं होती है। आपको जब डायमेंशन पढ़ाई गई थी वो वाली डायमेंशन नहीं, वो पुरानी वाली, तो वहां कहा गया था कि strain की कोई डायमेंशन नहीं होती। ठीक है, अब लिखिए types of strain, types of strain ये आ गई। जितने टाइप की stress होती है उतने टाइप की strain होती है। तो नंबर वन लिखिए longitudinal strain, longitudinal strain, tensile मत लिखिएगा, लॉन्गिट्यूडनल strain, strain. देखिए अब मैं डेफिनेशन नहीं लिखवाऊंगा। अब लॉन्गिट्यूडनल strain में लंबाई को चेंज करना है तो उसका कौन सा कॉन्फ़िगरेशन देखना है, तो change in length upon initial length हो गया। अब लॉन्गिट्यूडनल में भी कंप्रेसिव आ गया, वो कंप्रेसिव उसी के अंदर आ जाता है। ठीक है, तो नंबर दो आएगा, हाँ बताइए, change in length upon initial length, change upon initial, अब जो भी चेंज होता है, चेंज कैसे निकालते हैं, बस। अब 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 अगर कंप्रेस हो रहा है तो जब फाइनल माइनस इनिशियल करोगे नेगेटिव अपने आप आ जाएगा। तो अगर कोई चीज नेगेटिव आ रही है आपके फार्मूले से तो आप कहेंगे कि इसमें एक लेंथ कम हो रही है, कंप्रेस हो रहा है। दूसरा है आपका वॉल्यूम strain, वॉल्यूम strain, इतने नाम ठीक है, बहुत सारे नाम इसके मतलब। वॉल्यूम strain तो क्या होगा, change in volume upon initial volume, change in volume upon initial volume. तीसरा है शेयरिंग strain, शेयरिंग strain. देखो जो शेयरिंग strain होता है वो कैसे निकाला जाता है, इसकी डेफिनेशन नहीं लिखवाया, आप चाहो तो लिख सकते हो जितने भी strain है कि change in length upon initial length ratio is known as, कह सकते हो, ठीक है। देखिए शेयरिंग strain में क्या हो रहा है, ये हमारी ओरिजिनल पोजीशन थी और हमने क्या किया, ये आपकी ओरिजिनल पोजीशन बॉडी की थी और आपने इसके लोअर पोर्शन को फिक्स कर दिया, अपर पोर्शन में एक टेंजेंशियल फोर्स आपने अप्लाई कर दिया। अब क्या हुआ, अरे क्या लिख रहा हूं, पी क्यू, अच्छा इधर आर लिख दिया था। जब आपने फोर्स लगाया तो ये बॉडी, ये पॉइंट यहां पर आ गया ना, तो ये थीटा एंगल से जो हुआ तो थीटा ही आपका शेयरिंग strain है। हाँ निकाल सकते हैं आप, देखिए थीटा इज वेरी स्मॉल, तो थीटा को टेन थीटा मान के अगर मैं मान लूं कि इसकी जो लेंथ एल थी और ये एक्स डिस्प्लेस हुआ या डेल्टा एक्स डिस्प्लेस हुआ, तो थीटा को आप टेन थीटा मान के डेल्टा एक्स अपॉन एल से निकाल सकते हैं। तो रेशियो आ गया नहीं आ गया, एंगल की भी कोई यूनिट नहीं होती है। जब थीटा बहुत स्मॉल होता है तो आप चाहें तो साइन थीटा लगा दें, चाहे तो टेन थीटा लगा दें। आपने लिमिट पढ़ी होगी मैथमेटिक्स में, या पढ़ेंगे आप कि साइन थीटा को केवल थीटा लिखा जा सकता है या टेन थीटा को केवल थीटा लिखा सकता है। आप जानते हैं साइन जीरो को जीरो होती है, थीटा बहुत स्मॉल होता है तो साइन लगाओ या ना लगाओ कोई फर्क नहीं पड़ता है। अतः साइंस बड़ी अजीब है, ये जब जरूरत पड़ती है तो स्मॉलेस्ट वैल्यू को भी लेकर के हमको प्रूफ दिखाती है, और जरूरत नहीं होती बोले it is very small so neglecting this thing. अब क्या किया जाए। अब आपने कहा भाई ठीक है, एक बॉडी की elasticity होती है, हमने आपको एक, आप गए मार्केट में और बढ़िया मोजे आपने अच्छी कंपनी के देखे, कौन सी कंपनी के अच्छे होते हैं, हम लोग तो दस बीस वाले ले लेते हैं जनरली। कंपनी में कौन कौन सी कंपनी के होते हैं, आपने कंपनी देखे, आपने कहा इसकी elasticity कैसी है, आपने ऐसे पकड़ा, ऐसे पूरी ताकत लगा, बोले ये तो टूट गया, बेकार है।
क्यों टूटा भाई? या हमारी बॉडी में थोड़ा इलास्टिक चीज है, नहीं बता, बड़ी इलास्टिक बॉडी है, हमने हाथ पकड़ा है को ऐसे ऐसे ऐड दिया हाथ बाहर, बोले कहाँ इलास्टिक है? तो उसकी एक लिमिट होती है ना भाई। हमने रबड़ आपको स्प्रिंग दिया, स्प्रिंग में भी elasticity होती है, नेचर दूसरा होता है उसका। आपने स्प्रिंग लिया और ऐसे खींच के तार बना दे, बोले कहाँ इलास्टिक होती है? तो भाई उसके लिए क्या होता है, एक लिमिट होती है। तो किसी बॉडी की वो लिमिट जब तक उसमें elasticity की प्रॉपर्टी मेंटेन रहे, वो इलास्टिक लिमिट होती है। तो जब हम कोई डेफिनेशन की बात करेंगे तो हम कहेंगे अंडर इलास्टिक लिमिट, मतलब लिमिट के अंदर होना चाहिए, ठीक है। जैसे एक पिक्चर आई थी, उसमें एक इंटरव्यू आया था, दारा सिंह का नाम सुना होगा आपने, पहलवान थे हमारे, हनुमान जी का रोल किया उन्होंने रामायण में, नाम नहीं जानते हो, बहुत पहलवान थे, हनुमान जी का रोल रामायण में जब देखोगे तो उसमें हनुमान जी का रोल किया उन्होंने। तो उन्होंने बहुत सारी पिक्चरें की हैं, बहादुर थे। तो उनको था हीरोइन का हाथ पकड़ के ऐसे खींचना है और हीरोइन को उसको अपोज करना है। उन्होंने धीरे से फोर्स लगाया, हाथ उखड़ाया उनका, यहां से उखड़ गया। अब दिक्कत उनकी, उनकी फोर्स के हिसाब से उनकी जो हाथ की लिमिट बर्दाश्त नहीं कर पाई, तो फिर खैर सही कराया गया। बाद में कहा गया दारा सिंह से तुम खींचना लेकिन तेज न पकड़ना, और उनसे कहा गया अपोज करना लेकिन चली जाना साथ में, मतलब फोर्स लगाया तो दोबारा हाथ बाहर आ जाएगा। तो उनके फोर्स की एक लिमिट है ना। तो इलास्टिक लिमिट का मतलब होता है कि ऐसे डिफॉर्मिंग फोर्स जब तक बॉडी के अंदर elasticity की जो प्रॉपर्टी है वो मेंटेन रहे। तो लिखिए इलास्टिक लिमिट, इलास्टिक लिमिट नाम से ही लग रहा है तो लिख लीजिएगा the maximum deforming force, the maximum deforming force the maximum deforming force up to which, up to which the body regains, up to which the body regains its original size or shape, its original size or shape after removal of deforming force, after removal of deforming force is called elastic limit, is called elastic limit. <clears throat> अब अगर आप, जैसे आप मोजे, हमने अभी एग्जाम्पल लिया, मोजे आप पहनते हैं, हम लोग मोजे पहनते हैं तो नए नए मोजे क्या होते हैं, पैर में बहुत टाइट लगते हैं। जब रोज लगातार पहनते रहो तो क्या होते हैं, फिर वो खिसकना शुरू हो जाते हैं। फिर क्या करते हैं, उसके ऊपर हम रबड़ बैंड चढ़ा लेते हैं।
नहीं, कुछ लोग नहीं चढ़ाते होंगे, हम लोग चढ़ा लेते हैं, फिर वो नीचे से फट भी जाते हैं, लेकिन अब चूंकि जूते के अंदर कोई फर्क नहीं पड़ता है। जब हमको लगता है किसी फंक्शन में जाना, किसी के यहाँ रुकना है और जूते उतार के मोजे पहन के बैठना पड़ेगा, आप तो दिख जाएंगे, तब चेंज कर लेते हैं, क्योंकि हम लोग तो यूटिलाइज करने वाले हैं, हर चीज़ यूटिलाइज करते हैं। तो जब आप मोजे में फोर्स लगाते जाओ लगाते जाओ, छोड़ा, फिर वो अपनी पोजीशन में आ गया, फिर लगाया, एक आपने अंडर इलास्टिक लिमिट तक तो फोर्स लगाया, लेकिन अगर आप डिफॉर्मिंग फोर्स इलास्टिक लिमिट से ज़्यादा कर दोगे तो क्या होगा, बॉडी परमानेंटली बड़ी हो जाएगी। हाँ, हो सकता है elasticity की प्रॉपर्टी उसमें बनी रहे, लेकिन, लेकिन वो परमानेंटली डिफॉर्म हो जाती है, नहीं हो जाती है। भाई जैसे मम्मी वो बाल में बांधने वाला वो लाती हैं, वो क्या होता है जो भी लाती होंगी, अब वो बा-, कुछ दिन बाद खराब हो जाता है ना, कि वही चला करता है, क्योंकि लगातार उसको फोर्स लगा के आपको लगाना है। भाई बाल में इतने में लगाना है, लेकिन उसको ज़्यादा बड़ा करना पड़ता है, फिर लगाते हैं, फिर वो ऐसे कस जाता है, जिसके होते वो जानता होगा। तो इसको कहते हैं परमानेंट सेट, यानी अगर हम फोर्स डिफॉर्मिंग फोर्स से ज़्यादा कर देते हैं तो बॉडी परमानेंटली डिफॉर्म हो जाती है। हाँ, elasticity की प्रॉपर्टी बनी रहती है, हाँ थोड़ा खींचेंगे तो फिर अपनी पोजीशन में आ जाएगी, लेकिन उस पोजीशन में दोबारा लौट के नहीं आएगी, थोड़ा बहुत उसकी लेंथ बढ़ जाती है। तो एक नोटिंग लिख दीजिएगा कि अगर डिफॉर्मिंग फोर्स को इलास्टिक लिमिट से ज़्यादा बढ़ाया, ये ना लिखिएगा, मैं बता बोल रहा हूं, लिखिए if deforming force exceeds the elastic limit, if deforming force exceeds the elastic limit then the body acquires permanent deformation हो जाता है। ये हो जाता है परमानेंट डिफॉर्मेशन हो जाता है, उसमें परमानेंट डिफॉर्मेशन हो जाता है और उसको कहा जाता है परमानेंट सेट और परमानेंट सेट, परमानेंट सेट। इसका मतलब बॉडी ने ज्यादा strain ले लिया आपने, ठीक है, कह सकते हैं ना। तो और देखिए and is said to be over strained, body over strained कहलाती है।